हेलो फ्रेंड्स, मुझे दॉक्टर दृती पतिल, लेक्चरर इन मैथेमेटिक्स, गवर्मेंट पूलिटेक्निक एमडबाद आजे आपड़े डिफ्रेंसियेशन एंड इस अप्लिकेशन नी सैकेंड अप्लिकेशन करे रहा छे आणि आगरना सैशन मां आपड़े फर्स्ट अप्लिकेशन करीती जेहती फाइंड वैलोसिटी एंड एक्सेलरेशन दैट मेंज वेग अन्ने प्रवेग यूजिंग डिफ्रेंसियेशन मतलब के विकलनना मदद थी वेग अन्ने प्रवेग शोधो यह आपड़े फर्स्ट अप्लिकेशन हाती जे आपड़े लास्ट सेशन मां करीती आज यह आपड़े सेकेंड अप्लिकेशन करवाना छे जेन्नों टाइटल छे find the maximum and minimum values of given function मरलबके एक function आपेलो होय आपड़ने यह आपड़े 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 आनी महत्तम अने नियुनतम कीममतो differentiation ने हल्प पर शोध बानी छे तो आगड़े तो आपड़े जे मामणा वाद करियें फर्स्ट अप्लिकेशन छे find velocity and acceleration using differentiation जे आपड़े आगड़ना session मा करियो छे आज आपड़े शूकरवाना छे the second application find the maximum and minimum maximum इटले महत्तम अने minimum इटले नियुनतम बराबर तो आपेला function नी महत्तम अने नियुनतम कीममतो शोधवानी छे differentiation नी मदद थी understood okay तो साओधी पहला तो कुई पर function आपड़े आपेलू होए दारो के function आपेलू छे y is equal to fx okay अने m कहेचे कि आ function नी maximum नी minimum values छोधो तो आपड़े जेनरली शूँ करिये के अलग अलग वैल्यूज मूँक ये x नी अने अलग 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 फंक्शन नी values आपड़े राइट जो particular आपड़े इंटर्वल आपियो छे तो आपड़े आ इंटर्वल नी दर एक वैल्यू मूखीन है पाछी जे पन आंसर आव है माझे maximum value छे तमारी महत तम value थे जाए अन जे minimum value छे तमारी newton value थे जाए तो particular इंटर्वल आपड़े लो है तो है क्या रेक possible छे अल्सो दर एक केस मा possible ना थी केम करणके तमने इंटर्वल आपड़े 0 थी 1000 तो 0 थी एक हजर तमें values इंजट करवा जाओ तो तमारू exam ना बद्धा बद्धा कल्ला केमाच पती जाए राइट सो आँ method इटली feasible छे ने हाँ बैतरन values आपी छे खाली अने मके आमाँ थी maximum minimum शोदो तो possible छे ना ना इंटर्वल्स माटे possible छे बागी actually आँ method feasible छे ने तो आँ method ना करवी हो तो BJK method थे शके ग्राफिकल method थे शके राइट तो सपोज मुँँ ग्राफ ड्रा करूँ जो, A अने B, अने आ नी वच्चे धारो के मारा फंक्षन नो ग्राफ कहीं कावो छे, ओके, इस इस माई फंक्षन, y is equal to fx, आ x-axis छे, अने आ y-axis छे, तो आमना पड, A थी B नी वच्चे, आ महत्तम वैल्यू, अने आ निवन्तम वैल्यू, पड़ा एक नाना इंटर्वल नी वच्चे छे, B पच्ची फंक्षन उपर जाए छे, तो B पच्ची फंक्षन नी वैल्यू और maximum थाही रही छे, तो अहीं आपन जो और ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से आपड़े जोए छे, तेरह आपनने नाना इंटर्वल्स माटे maximum minimum वैल्यू इजीली जोई शकाये छे, पण जो infinitely expanding function होए, बनने बाजू, तो तिया आपड़ आपने ग्राफिकल मैथड थी पन सच्चो अंसर मरतो न थी, कि the highest value and the lowest value पन आपने मरती न थी, यहलिए maximum ने minimum values शोधुआ माटे आप बनने मैथड्स छे, पण आप मनने मैथड्स दरेक केस माँ वापरी शकाये यह वो जरूरी छे, नहीं, तो पछी आपड़े शू करवानू, ओके, तो आवा केस माँ y is equal to fx नी maximum ने minimum values शोधुआ माटे we use differentiation, विकलन नी मदद थी आपड़े function नी maximum मने minimum values शोधी शक्ये छिए, ओके, के भी रिते, तो जुओ, आपणने खवजे tangent एटले शू, धारो के आव सर्कल छे, just for your understanding हाँ, आव सर्कल छे, तो सर्कल ने कोईपण एक पॉइंट माथी इंटेसेक करती लाइन, इन्यों tangent केवाई, this is called the tangent, ओके, और we can say स्पर्शक, गुजराती माँ tangent ने कहवाई छे, स्पर्शक, स्पर्शक केटले शू, के जे तमारू function छे, के तमारू curve छे, एन्यों एक अन्यों मात्र एकज पॉइंट माँ इंटेसेक कर्शे, एन्यों आप्रेस पर्शक केटले के tangent कहिए, छे, ओके, अवे तमें समझो, धारू के मने function y is equal to fx आप्यों छे, अन्यों आनू हूँ ग्राफिकल रिप्रेसेंटेशन जो उचू, एन्यों डिसीज दे ग्राफिकल रिप्रेसेंटेशन, अंडेस्टेंडिंग माटे नानोग्राफ ग्रो करी रहे छू, ओके, तो हवेशू थाशे, आजे हाइस्ट पॉइंट छे, अन्याजे लोइस्ट पॉइंट छे, अहिआ को जारी हूं स पर्षक दोरीश, तो आस पर्षक के वों हशे? एक सक्षने पैर्लल हशे, एक सक्षने समांतर हशे, सिमिलरली निचे पंढ जो या लोब blueberry छे, तिया आपण स्पर्षक कीवो हशे? X सक्ष ने समानतर हशे. That means कि आपणे यह कई शक्ये कि जे highest अने lowest point छे यह उपर जे स्पर्षक दोरवा मा आवे, इटले कि टेंजन्ट दोरवा मा आवे छे तो यह टेंजन्ट के वो माला चे आपणने X सेक्सिस ने समानतर माला चे हवे आटेंजन्ट नो जे स्लोप छे धारो के आफ फंक्षन चे y is equal to fx y is equal to fx नो आ ग्राब चे तो यह टेंजन्ट चे इटले कि पर्षक चे एनो ढाल ढाल एटले के स्लोप आजे टेंजन्ट चे एनो स्लोप d y by dx थाई चे ओके आई यह पंड आनो स्लोप छों थाशे d y by dx अन्ने कारण के या बनने टेंजन्ट X सेक्सिस ने पैरेलल चे वी केंड से के आ बनने टेंजन्ट माटे d y by dx जीरो थाई चे क्याल आवे चे फ्रेंड्स? तो फरी थि आजे बै एक्स्ट्रीम वईंट्स चे ऐजे बैे एक्स्ट्रीम पउस्ट्स चे dos maximum and minimum point एन्द 你 उपर के आपडेंट टेंजन्ट ड्रो करिए चो यह तैयरे टेंजन्ट केवा बने चे x-axis में समांतर बने चे औने कारण के x-axis ने समांतर चेना ढाल किया वा थासे 0 थाशे, औने ढाल माटे formula चुछे dy by dx तो फरी थी, y is equal to apex माटे tangent नो slope चुछे dy by dx जे extreme points माटे 0 थावानों चे ओके friends, तो अवे आगर जुईए हावे use of second derivative अवे तुम्हें समझो, आपने अमना जावज तो जुई, धारू के x आने y-axis छे तुमारों ग्राफ आतो, तो आज है tangent चे आ tangent नो slope चुछ थाए चे dy by dx अनना यहाँ पन slope चुछ थाए चे dy by dx आपने अमना जावात करी, राइट हावे आपोइंट उपर थी tangent जो आम खस चे, क्या लावे चे सपोज आप कर्व चे सपोज आप कर्व चे अनना tangent नहीं चे तो आपोइंट साथे tangent जो मूव करे तो आनना slope मा चेंज थाए, राइट अनना slope नी अंदर चेंज इडले, d by dx of dy by dx आजे dy by dx छे, एननी अंदर चेंज इस थाए छे, राइट तो dy by dx ने फारे differentiate करिये इटले माने माले, d square y by dx square ये शोँ बतावे चे, change in the slope बतावे चे, राइट मतलब के जो आपोइंट उपपर चे, यहां थी नीचे खस चे तो slope के वो थासे, डाउन थाशे? राइट, आउपपर चे, हुँँ आगर जोओ, एटले slope डाउन थाशे? उचो थाशे? राइट एनद डेरफोर आवा केस माँ, d square y by dx square नेगेटीव आवशे? काणके पॉइंट उपपर थी नीचे आई रहू छे? राइट जैरे के आ केस माँ, पॉइंट आईया छे, आ पॉइंट साथे tangent जैरे उपपर जाई छे? त्यारे अप थाई रहू छे, राइट मतलब के dy by dx माँ, जे changes आई रहू छे, ये positive change छे दैट मेंज के आ केस माँ, d square y by dx square के वो आवशे? पॉजिटिव आवशे सो जैरे maximum point छे, अने पची आगळ वदे छे तमारों tangent, तो d square y by dx square negative आवशे? नीचे नूँ point छे, त्यांथी जैरे tangent आगळ वदे छे, तैरे d square y by dx square positive आवशे ख्याल आवशे? तो आ बद्दूज ध्यानमा राखी ने, आपणे एक method डैवलप करी शक्किए कि कई रीते आपने maximum मने minimum value शो दी शूँ, ओके? सपोज मने function आपे लूँचे y is equal to fx तो y is equal to fx माटे सवती पहला मैं शूँँ बात करी? मारे पहला तो आप बनने point छो दुआ पड़े अन्य ये बनने point आगर dy by dx 0 छे राइट तो मारे step 1 शूँँ थाशे? step 1 विल बी find dy by dx, ओके? then step 2 विल बी take dy by dx is equal to 0 अन्य dy by dx is equal to 0 लेवा थी x नी अलग-अलग values मार्शे okay? find x is equal to जी अलग-अलग values छे अन्य आप ड़े 0, x1, x2 आप बधा नाम हापी दईये छे अन्य बद्धा केवा छे? extreme points छे कातो maximum छे, कातो minimum छे? dy by dx equal to 0 लेवा थी x नी जे पण values मारे छे? यह values मारे ओक ही शेका के आप points अगर f नी कातो maximum value छे, कातो minimum value छे? तो यह सुधिया अपने extreme points मड़ी गया अन्य पछी आपड़े जोवानों के क्यारे maximum छे और क्यारे minimum छे? तहनी आगर अपने यहां discuss कर्यों, क्यारे maximum क्यारे होए? जारे d2y by dx2 लेस देन 0 आवे कांड के उपर थी नीचे आव शे, minimum क्यारे होए? जारे d2y by dx2 पॉजिटिव आवे, ओके? So, next step मारू शून तहिशा शे? Step number 3, find d2y by dx2. Step number 4 मा calculate d2y by dx2 at x equal to x0, x1, x2 and so on. तमने जेटला पन एक्स्ट्रीम notation लेन आपने शून लखी शूने तमने बताऊ चू के if d2y by dx2 at x equal to x0 is greater than 0, then fx has, चलो greater than 0 है तो नीचे थी उपर आवे चे, मतलब के minimum value चे, राइट? So, fx has minimum value at x equal to x0, राइट? ये वीज रिते, जो less than 0 है तो, let's see, if d2y by dx2 at x equal to x0 is less than 0, then fx has, चलो less than है एटले, उपर थी नीचे आवे चे, राइट? एटले के भी value होय? Maximum value होय, then fx has maximum value at x equal to x0, that means, के आ step मा, आपणने जे पन d2y by dx2 नी values माली थी, ये चो कर्यों आपणे दर्येक extreme point नी values आमा मुखी, और पछे आपणे statements हाप्या के, d2y by dx2 greater than 0 चे तो minimum value होचे, less than 0 चे तो maximum value होचे, आथो आपणे नक्की कर्यों के minimum चे के maximum, और ये values तो शोधवानी बाकी चे, so step number 6 मा, calculate f of x0, f of x1, f of x2 and so on, जे पन x0, x1, x2 माले चे बद्दा माटे f नी value शोधी नाको, और पछे एक concluding table बनाओ, x0, x1, x2, तो ये टिक करो के maximum value होती के minimum value होती, और पछे आपणे fx नी values आमाज आपणे शोधी ये लखी नाको, x0 आगर maximum होईतो greater than, और अगर minimum होईतो less than, right, and then अहिया तमने जे पन value माले चे ये लखो, इटले शूँ थाए, कि आ table उपर थी आपणे एकदम clear थाई, कि कया extreme points हता, आ extreme points हता, कया point उपर maximum value होती, कया point उपर minimum values हती, right, and then शूँ values हती maximum, minimum, बद्धूश तमने आ table उपर थी clear थाई जशे, तो एक वार आपड़े जूई लहिए, फारी थी step, step number 1, dy by dx, और d by dx of fx, तो मैं f लगता हो, तो f लगो, y लगता हो, तो y लगो, okay, first derivative शो दिना को step number 1, step number 2, एन equal to 0 लेने बद्धा extreme points शो दिना को, okay, हवे step number 3 मां second derivative शो दो, step number 4, second derivative मां अहिया जे पन values आपने माड़ी छे बद्धी वारा फर्ती मुखी दो, बजी आ values ना धारे तमीं अगर statements आपो, कि ज्यारे आनी value greater than 0 चे तो minimum value चे, less than 0 चे तो maximum value चे, इला आपणने खबर पड़ी कि कया-कया points हता, extreme points, कया point आगर maximum value चे, कया point आगर minimum value चे, मारो first example चे, find the maximum and minimum values of the function fx is equal to 2x cube minus 15x square plus 36x plus 10, आपणे जे steps आपना लखिया चाने, ये step प्रमाने जे examples आपने करी शो, तो first of all जे function आपे चे आपड़े लखी नाखिया, f of x equal to 2x cube minus 15x square plus 36x plus 10, अवे differentiation करवानू चे, 2 constant चे, x cube नो differentiation चे, 3x स्क्वेर, minus 15 constant चे, x square नो derivative 2x plus 36 constant चे, x नो derivative 1 plus 10 नो derivative 0, तो मने first derivative शो मारी गयो, 6x स्क्वेर, minus 30x plus 36, this is my first derivative, step 1 is over, step 2 मा शो करवानू, अनी इक्वाल टो 0 ले ले वानू, राइट, तो लेट, dy by और आपड़े fx वा पर ये चे, let dfx by dx is equal to 0, and therefore मने शो माले, 6x स्क्वेर, minus 30x plus 36 is equal to 0, राइट, अब आपड़े जो ही शक्ये चे, कामा थी 3 common निक्ड़े, 6 common निक्ड़े चे, एक्चुली, राइट, तो 6 ने common काड़े ले, ब्राकेट में शो बचे, x2, 6 पंचा 3, 6 common निक्ड़े चे, पांच बच्छे, 5x plus 6 एक्जा 36, 6 common निक्ड़े चे, एक्ड़े, 6 बच्छे, so that is equal to 0, अना जे common काड़े लो 6 छे, आम जाएने 0 थे जे, राइट, and therefore what I have is, x2 minus 5x plus 6 is equal to 0, अना अवे आमारी quadratic polynomial छे, इटले के, द्विगात बहु पादी छे, तो अना अवे वो पाड़ी अने मारे x नी values शोधवानी थाए, so therefore, चलो, अना अवे वो के विलते पादी सूँ, friends? चाना एवा भाग पाड़ों कि जना सरवाड़ों minus 5 थाए, right? मारे चाना एवा बै भाग पाड़ों नाचे, कि जना सरवाड़ों थावो जोए, minus 5 थावो जोए, और गुणाकार 6 थावो जोए, बोलो, सु तसे, 3, 2, 6, त्राण दू छा, पन, plus 6, और minus 5, तो, minus 5 लावा माटे, मारे, minus 3, minus 2 लावा पड़े, right? इटले, आजे, minus 5 थाए, नी जग्ये हूं लखो छू, minus 3, minus 2, so, therefore, x square, minus 5x नी जग्या है, minus 3x, minus 2x, plus 6 is equal to 0. So, therefore, पहला बहा माथी x common नीकड़े चे, तो ब्रेकेट मां बचे चे x minus 3, बीजा बहा माथी minus 2 common काड़ो, तो ब्रेकेट मां बचे x minus 3, and that is equal to 0, जो मैं पहला पन गिजो छे, आज एक पॉइंट छे, जो बनने ब्रेकेट सर्खा ना आवे, तो कशुक भूल करी छे हूं, समझवानों, ओके, मारी पास x minus 3x minus 3 सर्खा चे, इटले, आ x minus 3 common नीकड़ी जशे, so therefore x minus 3 इले ब्रेकेट मां बचे या, x minus 2, that is equal to 0, लब x minus 3, x minus 2 0 चे, इटले का तो आ 0 चे, का तो आ 0 चे, so therefore I can say x minus 3 equal to 0 और x minus 2 is equal to 0 and therefore x is equal to 3 or x is equal to 2 अने इटले माने 2 extreme points माढ या, I got 2 extreme points, 2 अने 3, right? so therefore, now आपे दाऊ, x0 is equal to 2 and x1 is equal to 3, तो आपे मारा extreme points थाई गया, क्या लावाचा, friends, तो अट्रे सुधी नी method एक वार रीकेप्चर करे लईए, first order derivative शो दियो, n e equal to 0, 0 के लईए चे मैं तम ने कि तुचे, slope 0 थाई चे, इटले, okay, 10 equal to 0 लाई लिदू, इस 0 लाईवा थी, माने के एक विगाद बहुपदी माड़ी, जैना अवा यह वो पाड़िया, एटले माने 2 extreme points माड़ी गया, 2 अने 3, okay, आटलो पूरू थाई गया, हवे शूंकरवानू याद करो, second derivative शूधवानू, right? तो dy by dx j माने मौले हो चाहिए, अगर, sorry, dfx by dx j माने मौले हो चाहिए, 6x square minus 30x plus 36, आपणे या लखी नाखिये, कि as d by dx of fx is equal to 6x square minus 30x plus 36, 6x square minus 30x plus 36, आनू मारे second derivative करवानू चाहिए, So, d square by dx square of fx, आई शूं चे, d by dx of, d by dx of fx is the second derivative, right? So, that is equal to d by dx of 6x square minus 30x plus 36. So, that is equal to 6 constant, x square नू derivative 2x, minus 30 constant, x नू 1 plus 36 नू 0. So, that is equal to 12x minus 30. आमारू second order derivative मौल्यू. Second order derivative करया पाची शूं करवानू? आचे बे extreme points मौल्या चे. आना माटे, d square y by dx करनी values चोधवानी चे. d square fx by dx करनी values चोधवानी चे. So, therefore, for x 0 is equal to 2, d square fx by dx square is equal to x नू जग्या हूं बै मौकू. तो बार गुणिया बै, minus 3s. So, 24 minus 30, that is equal to minus 6, less than 0. Second derivative, less than 0 मतलब के, ओलो जे slope चे, जे tangent चे, ये उपर थी नीचे आविर होचे. That means के x 0 is equal to 2 आगर, maximum value चे. Right? So, therefore, at x 0 is equal to 2, fx has maximum value. ख्यालायो, friends? हवे जेरते x 0 is equal to 2 माटे कर्यों, अवे x 1 is equal to 3 माटे पन कर्वानू चे. For x 1 is equal to 3, आप फरी थी? d square fx by dx square. शुचे d square fx by dx square? 12x minus 30. तो बार गुण्या 3, minus 30. बार तरी केटला थाए? 36, 36. minus 30 equal to 6, which is greater than 0. greater than 0 मतलब के tangent नीचे थी, उपर आविर होचे, मतलब के minimum value चे. तो देर्फोर, at x 1 is equal to 3, fx has minimum value. तो माने, अहिया सूती शू माढ़ियो, friends? तो उती पहला में सू करियो? first derivative शो दियो, n equal to 0 लिदो, एटले extreme point माढ़िया. राइट? पच्छे, second derivative शो दियो, एमां बनने extreme points माढ़िया, एटनी उपर थी माने खबर पड़ी, के x 0 is equal to 2, आगण maximum value छे, x 1 equal to 3, आगण minimum value छे, राइट? अवेवाँ शू करिश, function नी value, x 0 और x 1 आगण, शो दिश. तो मारू function शू छे, 2x cube minus 15x square, plus 36x, plus 10. तो मारू function आचे, तो मारे अवे शू करवानू छे, f of x 0, और f of x 1 नी, मारे values चूधवानी छे, x 0 शू हतो, 2 हतो, मतलब के f नी अंदर, मारे 2 मूखवाना, 2 into 2 नो cube, minus 15 into 2 नो square, plus 36 into 2, plus 10. So, that is equal to 2 into 8, minus 15 into 4, plus 36, 2 जा, 72 plus 10. So, that is equal to 16, minus 60, plus 72, plus 10. आउँ कहीं कि था हूँ? तो अवाल्यू के ली थाश है? 38. तो आमारी, f of x 0 नी value था है. Similarly, f of x 1, इटली के, f of 3. So, that is equal to 2 into 3 नो cube, minus 15 into 3 नो square, plus 36 into 3, plus 10. So, that is equal to 2, 3 नो वर्ग, 3 नो वर्ग, 3 तरी, नो तरी, सत्यावीस, इलिए 27, minus 15, 3 नो वर्ग, 9, plus, 6 तरी, 1, 108, plus 10. तो calculation करवा थी, आवो काईक माड़ा छे, and I get 37. अवे, आपने एक वाकर जोडे लाईए, जो, x 0 अगर maximum value माले थी, x 1 अगर minimum value माले थी, तो x 0 अगर मोटी value चे, x बना अगर नानी value चे, राइट, इलिए आवे, आपने conclusion वालो टेबल बनाईशू, साउती पहल्ला आवे, यहमा extreme points, पच्छी maximum value चे, के minimum value चे a, अन्ने पच्छी fx नी values, तो मारा कया बे extreme points आता, x 0 इक्वाल टू, और x 1 इक्वाल टू 3, x 0 टू आगर maximum value हती, और x 1 आगर minimum value हती, और maximum value मने केटली माळी, 38, और minimum value मने केटली माळी, 37, तो अहिया तमारो answer आवे चे, आ टेबल मा तमें जोएले, तमारा अख्खा एक्जाम्पल नों सार माळी जाए, ओकी फ्रेंड्स, तो मैथड ने एक वार लांबी चे पन अगरी नदी, राइट, साओती पहले आपड़े शू करिये चे, 1st order derivative शोधिये चे, राइट, 1st order derivative ने 0 लईने, extreme points शोधिना किये चे, extreme points शोधिया पच्छी, second order derivative शोधिने, ये बद्धाज extreme points शामा मुखी देएचे, राइट, और 2nd order ने जी पन values माले चे, एनना अधारे आपने conclude करेचे, maximum value चे के minimum value चे, सु याद रखवानू, उन्दू याद रखवानू, less than 0, maximum, greater than 0, minimum, ख्याल आवेचे, फरी थी, less than 0, तो maximum, greater than 0, तो minimum, आट लुक हो पड़ी के, कि कया extreme point अगर minimum चे, कया extreme point अगर maximum चे, पच्छी ये बनने values, मतलब के function ने values चोधी नाखवानी, conclusion वारू table बने देवानू, and that's it, I hope this is clear, एक और example करिया, so find the maximum and minimum values of the function, ये सौथी बनलू काम चोगरी ये function आपी चोगी लगी लगानू, राइट, so, मने fx आपे लूचे, x3-3x plus 11, what is my first step? First order derivative, राइट, first order derivative इडले, d by dx of fx, that is equal to d by dx of x3-3x plus 11, चलो, differentiation करिये, x3 नो derivative, 3x2-3x no 1 plus 11 no 0, so, that is equal to 3x2-3, तो, हमारो first order derivative थेगर, what is my second step? आज, राइट, राइट, राइट राइट, राइट, in stepma, let us take d by dx of fx is equal to 0, and therefore, 3x2-3 is equal to 0, so, therefore, 3x2 is equal to 3, माले, so, therefore, x2 is equal to 1, माले, and therefore, x is equal to plus or minus 1, x2 is equal to 1, राइट, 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 राइ 2x-3 नू 0, यहलो मने derivative माल्यू 6x, आमारू 2nd derivative थरू, right? 2nd derivative शोदिया बची शोओ करवानू? आप बनने extreme points नी अगड अनी value शोदिय नाखवानी? So, therefore, for x0 is equal to 1, d square fx by dx square is equal to, so that's 6 into 1, that is equal to 6 greater than 0 चे, and therefore, at x0 is equal to 1, fx has kv value चे, greater than 0 चे, अटले, नीचे थी, उपपर आवे चे, मतलब के minimum value चे, right? So, has minimum value. यह वीच जृते, x1 equal to minus 1 आगड पन जो यह लाए, so therefore, at x1 is equal to minus 1, d square fx by dx square, d square fx by dx square माले चे, मने 6x माले चे, okay? So, it is 6 into minus 1, that is equal to minus 6, which is less than 0, and less than 0 चे मतलब के, उपर थी नीचे आवे चे, maximum value चे. So, therefore, at x1 is equal to minus 1, fx has maximum value. आटलू करिया बजी, शूँ करिये चे, आपड़े? fx नी किम्मत, x0 औने x1 आगड शो दी लईये चे, okay? तुमारो fx शूँ चे? fx चे, x cube minus 3x plus 11, fx चे, x3 minus 3x plus 11, f of x0 इले f of 1, f of 1, इले x नी चेगए 1 मुख वाना, तु 1 नीचे, minus 3 into 1 plus 11, so, that is equal to 1 minus 3 plus 11, right? अग्यान एक बार, माथी 3 जायतो 9, अब f of x1, x1 नी वाल्यू आपड़े minus 1 ले दली चे, so, minus 1 no cube, minus 3 into minus 1 plus 11, so, that is equal to minus 1 plus 3 plus 11, अग्यान ने 34 माधी 1 जायतो, 13, हवे यह अगर फरी जोईल, यह आपड़े maximum minimum, x0 आगर minimum हातू, x1 आगर maximum हातू, x0 आगर नानी वैल्यू, x1 आगर मूटी वैल्यू, right? तो हवे आपड़े conclusion वारू table बनाईसू, extreme points जेचे, x0, 1, x1, minus 1, पच्छी maximum चाहेके minimum, तो आपड़े जोईशेके, x1 आगर maximum value हती, अने x0 आगर minimum value हती, अने जे values हती, यह last column मा, x0 आगर 9, अने x1 आगर 13, तो तमारो final answer थाई गयो, अने तमारा table उपर थी आखाज example नों सार आपड़े जाए छे, ओकी friends, एक और example करिये, तो find the maximum and minimum value of the given function, साथी पहला आपड़े शू करिशू, fx लखी लगे, f of x is equal to 3x cube minus 4x square minus x plus 5, so that is equal to 3 constant, x cube no, 3x square minus 4x square no, 2x square no, 2x square no, 2x square no, 2x minus x no, 1 plus 0, so that is equal to 9x square minus 8x minus 1, आमारो first order derivative थायो, okay, हवे second step माटे शूं करवानुचे, let d by dx of fx is equal to 0 and therefore मारे कौने 0 रवान आचे, 9x square minus 8x minus 1 ने 0 रवाना चे, हवे आनने factorize के विरते करीशू, 3, sorry, 9 अने minus 1 नू multiplication, इटले के minus 9, तो मारे minus 9 ना इवा बै पार्ट्स करवाना, कि जो ना गुणाकर minus 9 थाने सरवाळो, minus 8 थाये, तो 9 एका 9, right, मारे minus 9 जो ये चे ले बैमाथी, एक ने minus अप्पू पडशे, पढ़ minus 8 जो ये चे ले उं मूटा ने minus आपू, इटले minus 8 ना में पार्ट्स करया, इटले minus 9 plus 1, इटले minus 9 plus 1, minus 8, minus 9 into 1, minus 9, इटले बदू फुल्फिल थाये जाये, सो देर्फोर, minus 8 नी जोगे हूं लग्वाने चे, minus 9 plus 1, सो देर्फोर, 9x square minus 9x plus x minus 1 is equal to 0, पहला बैमाथी, 9x common नीकडा चे, सो देर्फोर, 9x कड़े common, तो ब्रेकेट मां चो बच्चो, x-1, पाछड माथी, plus 1 कड़े लो, बिकाज x-1 अल्रेडी चे, that is equal to 0, x-1, x-1 सरखा आवे चे, तो टेक x-1 common, ये बीजा ब्रेकेट मां बच्चे, 9x plus 1 is equal to 0, अने आप बनेनों गुणा का 0 चे, इतला आपड़े कही शक्या कीजिए, x-1 0 चे, और 9x plus 1 0 चे, and therefore x is equal to 1 और x is equal to minus 1 by 9, ता बनने critical points मतलब के extreme points मढ़ी गया, अने नाम आपी देए, so let us name them, x0 is equal to 1 और x1 is equal to minus 1 by 9, ता मारा बने critical points चे, अना पच्छीना step सुचे friends, second order derivative, तो first order derivative जीचे आपने लखी लेशू, 9x square minus 8x minus 1, 9x square minus 8x minus 1, अमारू d by dx of fx चे, okay, so therefore d square fx by dx square शुचे, that is d by dx of d by dx fx, so that is equal to d by dx of the first order derivative, right, it is 9x square minus 8x minus 1, so that is equal to 9 constant चे, x square नूँ derivative जीचे, 2x minus 8 constant चे, x नूँ 1, minus 1 नूँ 0, इटले आपने मालियू, 9x minus 8, आप second order derivative मालियू, हवे, आजे बे एक्स्ट्रीम points मालिया चे, 1 अने minus 1 by 9, एमी आगळ मारे अनी value शुदवानी चे, so for x0 is equal to 1, d square fx by dx square is equal to 18 into 1 minus 8, that is equal to अधर minus 8, it is 10 greater than 0, greater than 0 हई तो minimum, and therefore fx has minimum value at x0 is equal to 1, जो greater than 0, minimum, less than 0, maximum, मां always याद राखवानू, और तमारो second critical point चे, x1 is equal to minus 1 by 9, it is x1 is equal to minus 1 by 9, so d square fx by dx square is equal to 18 into minus 1 by 9 minus 8, and now do अधर, so it is equal to minus 2 minus 8, that is equal to minus 10, which is less than 0, less than 0 एटले शूचे, उपरती नीचे आवे चे, maximum, so therefore, fx has maximum value at x1 is equal to minus 1 by 9, अन्य हवे शूँ करी शूँ, आजे x0 न x1 चे निया, अगर अपड़े f नी value शूदी ना किशूँ, okay, so let us write f, so therefore, मारे f of x0, अन्य f of x1 चोदवाना चे, जे मारे x0 नी value शूँँ चे friends, x0 is equal to 1, अन्य x1 is equal to minus 1 by 9, इटले मारे f of 1, अन्य f of minus 1 by 9 चोदवाना चे, टैक्स नी चे गए 1 मुखे देए, 3 into 1 नो cube, minus 4 into 1 स्क्वार, minus 1 plus 5, so that is equal to 3, minus 4, minus 1, plus 5, तो 5 ने तरण 8, minus 5, that is equal to 3, एविज जुटे, x नी चे गए, minus 1 by 9 मुखे शूँ, so this is equal to 3, minus 1 by 9 no cube, minus 4, minus 1 by 9 no square, minus, minus 1 by 9, plus 5, so that is equal to, जो negative no cube छे, एटले minus रहशे, राइट, minus 3, अपन 9 no cube, एटले वान 9 गुणया, 9 गुणया, 9 कर दो चुके, तमारे cancellation easy थे जशे, ओकी, तम्हे 9 no cube पण मुखे शको, पन cancellation easy थे जशे आना थी, minus 4 into, जो minus 1 by 9 no square, square positive धाया, minus 4 into, 1 by 9 no square, 81, यह cancellation थवानू नती, minus minus plus, 1 by 9, plus 5, यह अगर 3 तरी, 9 cancellation थे जाये छे, therefore, therefore, f of x1 is equal to, मने शू माले छे, तो friends, आज ही साधरूप आपटी अपड़े लसा लेने, यह उपर थी मने मल्यों, के f of x1 is approximately 5.06, आपड़े जो ही शक्के छे, x0 अगर minimum, x1 अगर maximum, that means, x0 अगर नानी value मल्यों जोई, x1 अगर मूटी value मल्यों जोई, मल्यों जोई, यह आपड़े अवे conclusion नू टेबल बनाई चू, friends, तो साधी पहले आपड़े शू लखे छे टेबल मा, critical points, जहने आपड़े extreme points पण कहिये चे, पच्छी आपड़े tick करिये चे, maximum चाहिके minimum, अन्य पच्छी function नी value लखिये चे, तो मारी पासे कया कया critical points चे, x0 जहनी value चे 1, अन्य x1 जहनी value चे-1 by 9, 9, चलो, x0 आगर minimum value होती, x1 आगर maximum value होती, जह आपड़े यह conclude करेलू चे, अन्य x0 आगर जह minimum value चे किटली चे? 3 चे, अन्य x1 आगर जह maximum value चे किटली चे? 5.06 चे, अन्य हैंस यह तमारो एक्जांपल पूरो थाई चे, अन्य वच्छी एक नानो पन इंपर्टन एक्जांपल आईसू friends, find the maximum and minimum value of fx equal to sin x. Okay, this is important. जो, मारो function fx चे, fx is equal to sin x. Steps तुमारे each follow करवाना चे, the first derivative f dash x. और d by dx of fx, एक कज बस्तू चे. f dash x इडले, d by dx of sin x. जेशू थाई चे, cos x. तुमारो first derivative थाई चे, cos x. Okay, what is the second step? Second order, no. What is the second step? We take f dash x equal to 0. जे, first derivative चेने 0 लाईये चे. So, let f dash x is equal to 0. And therefore, I can say cos x is equal to 0. हुवे, आनियो पर थी critical points चेले, के, extreme points के वरी ते मारे. जो, आम तो cos बहुँ ती जग्या 0 थाई चे. बद्दा by 2 अगर cos 0 आओ याद राखवानू. क्या? बद्दा by 2 अगर. मतलब के pi by 2, 3 pi by 2, 5 pi by 2, 7 pi by 2 and so on. For all the 2k plus 1 pi by 2 अगर cos 0. तो आपड़े के infinite values लेशू? No. Cos क्यों चे periodic function चे. Right? Cos में period केटलो चे? 2 pi. 2 pi बचे same values repeat करे चे. बराबर. आपने चे ट्रिगनोरमेटर ही करें त्यारा बद्दूत समझया चे. तो cos नी value 0 थी 2 pi मा क्या रे 0 थाई चे? इच आपड़े लेशू. तो cos नी value 0 थी 2 pi मा क्या रे 0 थाशे? pi by 2 आगल और 3 pi by 2 आगल. जुओ. unit circle याद राखवानू. 0 थी 2 pi मा. pi by 2 आगल cos 0 और 3 pi by 2 आगल cos 0. ले मने मारा 2 extreme points मालेया. x0 is equal to pi by 2. और x1 is equal to 3 pi by 2. कैमा आओ करूँछू काणके cos periodic function चे. 0 थी 2 pi पच्छी same values repeat करशे. इटला माटे मात्र 0 थी 2 pi माँ आपने maximum ने minimum values मड़ी जशे. ओके, friends. तो मने 2 critical points ने याँ मड़ी गया चे. आणने पच्छी मारे सू करवानूचे? second order derivative. that is f double dash x. तो f double dash x इटले d by dx of f dash x. that is equal to d by dx of f dash x. मने सू माड़ी हो चे? cos x माड़ी हो चे. And therefore, f double dash x is equal to cos x नो derivative minus sin x. अने हावे मारे सू करवानूचे, आप बनना ही critical points आगर, f double dash नी value चोदवानी चे. So, therefore, f double dash x0 that is equal to f double dash x0 में किटला किदा चे? pi by 2. That is equal to minus sin pi by 2. minus sin pi by 2. So, sin pi by 2 नी value केटली चे? 1 चे. इटला थेगो, minus 1 less than 0. Therefore, fx has, चलो हावे, याद हावे, less than 0 इटले, maximum. fx has maximum value at x0 is equal to pi by 2. Right? Similarly, x1 माटे पन करीशो, x1 is 3 pi by 2. So, f double dash x1 is equal to f double dash of 3 pi by 2. that is equal to minus sin 3 pi by 2. उन्हें, sin 3 pi by 2 कांड के 3rd quadrant पच्छी आवे चे. और स्टीसी जो ही है. 3rd quadrant माँ, sin cos बनने नेगेटिव. मतलब के, sin 3 pi by 2 will be minus 1. ओके? तो, minus of minus 1. जो आवो ख्याल ना आवतो है, तो आ करी शको चो. sin 3 pi by 2 is equal to sin 3 pi ने break करो. 2 pi plus pi by 2. that is equal to sin pi plus pi by 2. that is equal to minus sin pi by 2. ओके? एकांड के pi plus pi by 2 3rd quadrant चे. जो आपनने यहां थी directly देखाया चे. And therefore, this is equal to 1 which is positive. और positive होई तो minimum value. So, therefore, fx has minimum value at x1 is equal to 3 pi by 2. एकांड के pi by 2 ने 3 pi by 2 by extreme points चे. that is critical points चे. pi by 2 अगर maximum value चे. 3 pi by 2 अगर minimum value चे. तो आप बनने values चो दिना क्वानी, fx चे मारो sin x. So, f of x is equal to sin x. मारे f of x0 और f of x1 चोदवाना चे. x0 चे मारो pi by 2. और x1 चे 3 pi by 2. So, that is equal to sin pi by 2 and sin pi by 2 1 चे. sin 3 pi by 2. जे में तमने अमने यहां बतायों चे. sin 3 pi by 2 के वर थे minus of sin pi by 2 मले चे. और यहां अगर जो ही तो third quadrant पछी आवे चे. अटली minus of sin pi by 2 चे थवानों चे. So, that is equal to minus 1. ओके? तो आपड़े जो ही लए यह जूओ. pi by 2 अगर maximum value. That is 1. और 3 pi by 2 अगर minimum value. That is minus 1. So, मारू table देज़े चे. critical points, maximum, minimum, fx. critical points चे. x0 is equal to pi by 2. x1 is equal to 3 pi by 2. pi by 2 अगर maximum value चे. 3 pi by 2 अगर minimum value चे. Maximum value 1 माली. minimum value minus 1 माली. अन्ने यह तमारो एक्जाम्पल पूरो थाए चे. तमने जो थोड़ू trigonometry वधार रहाद है, तो sin cos नी range सूचे minus 1 to 1. लेनी दरेक value minus 1 थी 1 नी वच्चे जोए. That means के minimum value minus 1 चे, maximum value 1 चे. जे अपन नहीं थी पंड साबीत थाए चे. I hope this is understood. तो friends, आधना session माँ आपड़े differentiation नी second application जोई. That is, find the maximum and minimum value of a function using differentiation. ताही होप आवद्धाज topics clear थे गया चे. अहीं अगर आपणू chapter पूरू थाई चे. तो दर एक student ने all the best. Thank you. Jai Hind.